वेल्कम टो ओल्लेन और ओफलेन गयान चैनल मैंने मिज गोराव दोस्तों आज जो मैं आपके लिए इंफोर्मेशन लेकर आया हूँ वो लेकर आया हूँ IOCL के अप्रेंडिशिप की भाई देखो मैंने आपको पहले भी बतायता और एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ अप्रेंडिशिप केंडिडेट उन से भी कंफर्म किया है कि उनको जो है वहाँ पर 16-16,000 रपे भी मिले हैं कुछ को 14 भी मिले हैं कुछ को 12 भी मिले हैं तो यह किस स्टेट में आप जा रहे हैं किस रीजन में जा रहे हैं वहाँ पर यह डिपेंड करता है उस स्टेट के र नोडिफिकेशन मिलेगा यहां से आप अपने important questions देख पाएंगे यह आपकी जो है guide है to online registration और online registration यहां से आपको करना है और जब इसका admit काड़ा जाएगा तो यहां से आप जो है इसे download कर पाएंगे तीक है मैं आप आपको notification पर लेकर सकते हैं notification यहां से आप download कर सकते हैं बढ़ते है notification की और देखो भई यह इसका notification है यहां पर जो इन्होंने states दे रखे है वो यहां पर दिये हुए वेस्ट बंगाल बिहार उडिशा जारखन और असम आप यह मैं सोचना कि यहीं के बच्चे eligible है ओल इंड़ा के candidates आप बढ़ सकते हैं और perform बिल्कुल free है कोई भी आपका charge नहीं लगने वाला है यहां पर different different states के according vacancies दे रखी है मतलब apprenticeship दे रखी है आप इसे देख लेना तो पहले में west बंगाल का देख लेता हूं west बंगाल में जो है आपका यहां पर fitter है electrician है उसके बाद electronic mechanic है आपका जो है आपर instrument mechanic है trade apprenticeship में आप आपका machineist है उसके बाद आपका यहां पर जो diploma वाले बच्चे हैं उनके लिए भी है देख लें इस चीज को आप और उसके बाद graduation वाला part भी इन्होंने दिया हुआ है तो यह आप देख लेना और बिहार का भी इहां पर इन्होंने जो है criteria दे रखा है eligibility का और यहां पर vacancy भ देख लेना कोई doubt हो मुझे comment box में बताना अब यह आप पर depend करते हैं कि आप different state में जाके करना चाहते हैं apprenticeship तो कर सकते हैं बाकी same state के candidates जरूर अप्लाई करना यहां पर एक चीज आपको बता दू वह candidate भी apply कर सकते हैं जिनका अभी result नहीं आए लेकिन फाइनल लियर में है जि यह जो department है इनको inform करना पड़ेगा attach करके कि हम जो है यहां पर अभी अपना result का wait करने हैं लेकिन हमने final exam दे दिये हैं lateral entry वाले भी इसका form fill कर सकते हैं एक important बात ITA वाले बच्चे सिर्फ NCVT से कर सकते हैं SCVT वाले बच्चों को इस बार IOCL ने मुखा नहीं दिया है इन states म नीचे हम बढ़ते हैं नीचे और भी criteria जे देखते हैं यहां पर age के criteria 18 से 26 साल का होता है आपको पता है IOCL का यह कुछ important codes हैं please इने note कर ले रहे क्योंकि form fill करते time आपकी मदद करेंगे उसके बाद जो है यहां पर relaxation related information हम इस पर आ जाते हैं तो यहां पर जो है आप देखें 14 15 वाला पार्ट आप पढ़ ले और बाकी यहां पर आपको पता है return exam होता है आप लोगों का यह जो है इन्होंने selection methodology दे रखी है जिसमें जो IT वाले बच्चे है technical पार्ट के वो अपना देख सकते हैं कि उनका technical exam होता है और मैंने कुछ आपको study material दे रखे हैं description में portal पर जाके आप ले सकते हैं link मिल जाएगा आपको और यह जो है content की apprenticeship है इसमें graduation वाले बच्चे अपलाई कर सकते हैं BTEC आपका नहीं चलेगा ध्यान रखना इस चीज़ का ठीक है MCA BCA नहीं चले जो भी उनका criteria होता है वो बनता है आपके technical का exam आता है मतलब जो आपने IT में पढ़ाई करिया उसके अलावा आपके जो जैसे आपका reasoning हो गया basic English हो गया उसके बाद यहां पर quantitative aptitude हो गया इस तरीके questions भी include करता है department तो 25 और आप 75 का ratio देख सकते हैं 75 जो है आपका technicians है 25 आपका यहां पर non-technician से उसके बाद यहां पर आपका medical भी होगा भाई ध्यान रखना medical आपका होता है इस तरीके का department लेता है medical एज आपकी I think 37 2019 की बेस पर calculate की जारी 18 8 2019 तक आप इसका form फिल कर पाएंगे एक काम आपको करना है आपको जो है यहां पर सबसे पहले तो apprenticeship portal पर registration करना है अगर कर लिया है तो अच्छी बात है नहीं किया तो अभी कर लो और जिन बच्चों ने अपना apprenticeship portal पर registration नहीं किया तो वह भी कर ले दोनों का अलगलों का दिखान रखना आईटिया वाले बच्चों का जो NCVT MS portal होता है वह होता है और जो यहां पर डिप्लोमा वाले बच् आती है मैं आपको लोगों को इनफॉर्म कर दूँगा और आईटे में आपके 50% मार्स होने चीए डिप्लोमा में आपके 50% मार्स होने चीए तब आप अपलाई कर सकते हैं 5% की छोड़ दिये इन्होंने SCHT को मार्क्स में और बाकी कोई doubt है तो बताओ मुझे कि मैंने आग दो दिन बाद जो है update कर देंगे admit card देखते कितना सच्छा है कि दो दिन बाद update करेंगे और नहीं करेंगे बाकी मैंने important links आपको description देई दिये जाए विजिट कीजिए साइट पर form को fill कीजिए कोई doubt आता है तो comment box में बताइए अपने दोस्तों के साथ वीडियो को share कर देना fee कोई भी नहीं है free of course form है ध्यान से सुन लो इस बात को आप लोग fee भी पूछने बहुत बार तो free कुछ नहीं है 18-24 सा ले जाए ठीक है धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए और कल आप लोगोंने मुझे बहुत support कि एक मैं आपके लिए practice set लेकर आयता हूँ जो है उसका quiz का answer कि मैं आपको जल्दी जल्दी provide कर दूँगा कल और कोशिश करूँगा कि आज रात में इलेक्टिशन का आपको मैं steady material डियो के लिए provide कर दूँ धन्यवाद